स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं क्लास क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए MCQ क्वेश्चंस जो कि आपकी इंग्लिश के हैं, बीहाइव की बुक्स हैं, chapter number two the sound of music के फर्स्ट सेकंड दोनों पार्ट हम इसी में करेंगे। तो आप देखिए आपका चैप्टर नंबर वन के MCQ हम करा चुके हैं, आप वो वीडियो नहीं देखिए तो पहले उसे ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि हम लाइन से जा रहे हैं। पहले बीहाइव करेंगे, देन बीहाइव के हम पोएम्स करेंगे, देन हम मोमेंट्स की बुक के चार चैप्टर आप करेंगे। तो MCQ से आप एकदम रेडी हो जाएंगे। बस आपको दो तीन घंटे देखने, दो तीन घंटे में आपकी सारी वीडियोस जो हैं आप देख लेंगे। चैनल पे सैम्पल पेपर को सॉल्व करा रखा है, आप उसे भी देख लीजिए। एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको हर वीडियोस की नोटिफिकेशन भी मिलते रहे। अगर आपको डिफ़िकल्टीज हो रही है ढूंढने में तो आपको सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, Bismillah Khan was called. Bismillah Khan को खान साहब भी कहते हैं, तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इसमें ए पे टिक करेंगे। नेक्स्ट है question number two, which is the Indian highest civilian award. तो इंडियन का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भारत रत्न, तो इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है Tahar mosque Ustad Bismillah Khan auditorium is situated, यानी जो तहार मॉस्क्यू तहार मस्जिद है जो कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का ऑडिटोरियम है वो कहाँ पर है? तो वो बहरीन में है, तो उसमें आपका सॉरी वो जो है वो तेहरान में है, तहार है ना तो तेहरान में है, तो उसमें आपका तहर से याद रखेंगे तेहरान, तो इसमें आपका सी ऑप्शन तेहरान करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, where is Lincoln Center Hall situated, यानी लिंकॉलन हॉल जो सेंटर हॉल है वो कहाँ पे है? तो वो यूएसए में है, तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, of the following which is Bismillah Khan composition, इनमें से बिस्मिल्लाह खान का कंपोजिशन क्या है? तो इनमें से आप देखिए दिल का खिलौना है टूट गया, ये बिस्मिल्लाह खान का कंपोजिशन है, तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, on August fifteen nineteen forty seven which raga was played by Bismillah Khan from the Red Fort. तो रेड फोर्ट पे उन्होंने कौन सा राग बजाया था? तो उन्होंने राग कती बजाया था, तो इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राग कती। क्वेश्चन नंबर सेवन है, वो वाज अली बख्श। अली बख्श कौन है? तो अली बख्श जो है वो बिस्मिल्लाह के मर्च मटेरियल अंकल हैं, तो उसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, what was Bismillah Khan grandfather. तो बिस्मिल्लाह खान के जो ग्रैंडफादर हैं वो क्या हैं? वो एक शहनाई नवाज़ हैं जो कि भोजपुर किंग के भोजपुर किंग कोर्ट के शहनाई नवाज़ हैं, तो इसमें आपका डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, where did Bismillah Khan regularly going to sing Bhojpuri Taal Tat. तो बिस्मिल्लाह खान रोज़ कहाँ जाते थे भोजपुरी तलतत गाने के लिए? तो वो बिहार जी टेम्पल जाते थे, तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर ए पे टिक कर लेंगे।
क्वेश्चन नंबर टेंथ है, what credit is given to Ustad Bismillah Khan regarding shehnai. तो कौन सा क्रेडिट जो है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान को देना चाहिए शहनाई के रिगार्डिंग? तो शहनाई अंटू अ क्लासिकल स्टेज, उन्हें शहनाई एक क्लासिकल स्टेज पे देनी चाहिए। तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, why did this man give trouble to Evelyn. तो जो एमन एवलिन थी उन्हें जो मैन थे वो ट्रेवल ट्रबल क्यों करते थे? क्योंकि एवलिन थी वो कुडंट रीड देयर लिप्स, क्योंकि वो एवलिन जो थी उनकी लिप्स नहीं पढ़ सकती थी। तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, when did Evelyn feels everything so dark in life. Evelyn ने अपनी लाइफ में कब फील करा कि वो सब कुछ अंधेरा सा छा गया? तो क्वेश्चन नंबर इसमें आपका when she was advise to see hearing aids and go to the deaf school. जब उसे बोला गया कि तुम एड्स में जाओ, तुम जो बहरे के स्कूल होते हैं, डीफ स्कूल होते हैं, वहाँ पे जाओ, तो उसे एवरीथिंग डार्क लगने लगा, सब कुछ डार्क लगने लगा। तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, what was Ron Forbes advice to Evelyn. तो रॉन फॉर्बेस ने क्या एडवाइस दी एवलिन को? तो उन्होंने एडवाइस दी कि वो वो म्यूज़िक को हेयर करे अपनी बॉडी के अदर पार्ट से, ईयर्स को छोड़ के। तो इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, what is the name of the master pianist who praised Evelyn. तो एवलिन को प्रेज करने वाले का मास्टर का नाम क्या था? उनका नाम था जेम्स ब्लेड। तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, which foreign language did Evelyn learn. तो एवलिन ने कौन सी फॉरेन लैंग्वेज सीखी? उसने फ्रेंच भी सीखी और उसने बेसिक जापानीज भी सीखी। तो इसमें आपका D option A and C correct हो जाएगा। आप इस पर ए एंड सी कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, इसमें पूछा गया है what was the source of inspiration for Bismillah. Bismillah Khan के लिए सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन क्या था? तो उनके लिए सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन था गंगा घाट। तो इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, what did Evelyn want to spread through her music. तो एवलिन ने क्या अपने म्यूजिक से क्या स्प्रेड करा? उन्होंने a message of love, peace and happiness spread करा। तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर ए पे टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर एटीन है, what did Ron Forbes advise Evelyn. तो एवलिन को रॉन फॉर्बेस ने क्या एडवाइस दी? उन्होंने एडवाइस दी कि म्यूजिक को फील करो अपनी बॉडी से। तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, who all were present on the event of fifteen August. तो इनमें से कौन कौन सा था, कौन कौन थे जो फिफ्टीन अगस्त के इवेंट में प्रेजेंट थे? तो इसमें आप देखिए नेहरू भी प्रेजेंट थे, गांधी जी भी प्रेजेंट थे, सारे एमिनेंट पीपल भी प्रेजेंट थे। तो इसमें आपका डी ऑप्शन ऑल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, Shehnai is refined version of which instrument. तो शहनाई किस इंस्ट्रूमेंट का रिफाइंड वर्जन है? पुंगी का है, तो इसमें आपका पुंगी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, what was the event of shehnai playing on 15 August a historic one. यानी शहनाई जब 15 अगस्त को प्ले करी गई थी तो इसे हिस्टोरिक क्यों माना गया है? तो वो क्या इवेंट था उस दिन? तो उस दिन क्या था? उस दिन इंडिपेंडेंस डे था। तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर सी पे टिक करेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, why did Bismillah refuse to go to USA? Bismillah Khan ने यूएसए जाने से मना क्यों कर दिया? तो इसमें आप देखिए, उन्होंने, उन्होंने यूएसए जाने से इसलिए मना कर दिया क्योंकि उन्हें बनारस से और गंगा रिवर से बहुत ज़्यादा प्यार था, तो उन्होंने इसलिए मना कर दिया। तो इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, where was the shehnai play traditionally. तो कहाँ पे शहनाई ट्रेडिशनली प्ले करी जाती है? तो टेम्पल में भी प्ले करी जाती है, वेडिंग सेरेमनी में भी, ऑस्पिशियस सेरेमनी में भी। तो इसमें आपका ऑल करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर डी पे टिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 24 है, how is the shehnai different from the pungi. जो शहनाई है पुंगी से डिफरेंट क्योंकि है? क्योंकि शहनाई में एक बेटर साउंड है, तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर ए पे टिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 25 है, why was playing pungi in Aurangzeb palace ban. तो यानी पुंगी का बजाना जो औरंगज़ेब का जो ला किला था उसमें बैन क्यों थी? तो वो इसलिए बैन थी क्योंकि आ, वो एक शार्प साउंड कर क्रिएट करती थी, वो गुड भी अच्छी भी नहीं थी और एक वो अनप्लीजेंट थी। तो इसमें आपका ऑल करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर डी पे टिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 26 है, why what did Evelyn want to pursue. Evelyn का क्या मतलब उसकी चाह क्या थी, उसका गोल क्या था? उसे म्यूज़िक बहुत पसंद था, तो इसमें आपका म्यूज़िक आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, what was life for Evelyn. यानी एवलिन की लाइफ के लिए क्या था? उसके लिए लाइफ के लिए बस म्यूज़िक था, तो इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 है, वो स्पॉटेड एवलिन पोटेंशियल। यानी एवलिन की पोटेंशियल किसने स्पॉट कर दी? और वो उसके जो रॉन फॉर्बिस थे उन्होंने स्पॉट कर दी, तो इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, when was Evelyn deafness confirm. यानी एवलिन जो है वो सुन नहीं सकती, वो कब कंफर्म करा गया? तो वो जब उसकी एज 11 से भी ज़्यादा हो गई तब उसकी 11 हो गई तो उससे कंफर्म हो गया। क्वेश्चन नंबर 13 है, how old was Evelyn when she went to Royal Music Academy. यानी एवलिन जब रॉयल म्यूजिक एकेडमी गई तो वो कितने साल की थी? तो वो 17 साल से भी कम थी, तो इसमें आपका बिलो 17 आ जाएगा। तो आप देखिए आज का जो आपका chapter number 2 the sound of music था उसके हमने MCQ कर लिए। अब हम नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 3 द लिटिल गर्ल की करेंगे। एंड चैप्टर नंबर 1 आपके सैम्पल पेपर भी अपलोड हो रखे हैं, तो आप उन्हें भी सबको देख लीजिए। चैनल पे हर चैप्टर के MCQ अपलोड है, तो आप उसे भी देख सकते हैं। और ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching video, bye bye guys.